हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Hamza Wasim और आप देख रहे हैं Psx analysis। तो आज हम थोड़ी सी मार्केट के बारे में एनालिसिस करेंगे जैसे कि हम रोज़ ही करते हैं। चले तो हम आ, बढ़ते हैं। अच्छा, जैसे कि मैंने आपको एक शेयर कल बताया था PABC, उसके मैंने आपको फितरत की, आप समझ लीजिए, इसे फितरत कहना गलत नहीं होगा, उसके बारे में आपको बोला था इस शेयर में आपने ट्रेडिंग कैसे करनी है। अल्लाह का शुक्र है वही हुआ। मैंने बोला लो पे बाइंग करनी है क्योंकि आखिरी एक मिनट में, लिटरली आखिरी के एक मिनट में ही उसके अंदर बाइंग आती है। या मैं एक मिनट ही लगाऊं बल्कि आपके लिए तो अब ये देख सकते हैं आखिरी के एक मिनट में ही लिटरली एक लाख पंद्रह हज़ार की बाइंग आई, जिसकी वजह से बहुत ऊपर चला गया। जो क्लोजिंग आई वो तकरीबन अभी थर्टी सेवन थर्टी वन की आई है। मतलब कि आप ये कह लीजिए कि पाँच मिनट पहले भी आपको ये थर्टी सिक्स सेवेंटी कुछ इतने पे मिल रहा था, थर्टी सिक्स सेवेंटी सेवन। आखिरी के एक मिनट में ये यकीन मानिए दो मिनट में ही ये लो लगा था थर्टी सिक्स सेवेंटी सेवन का। चले मैं इसके ऊपर भी थोड़ा सा आपको एक और कमेंट दे दूं। ये मुझे काफ़ी बेहतर स्टॉक लग रहा है, बिल्कुल अभी भी इसे देखा जा सकता है। इसलिए इसकी एक और भी वजूहत ये है कि अब ये है ना अपने हाई पे हाई ब्रेक कर रहा है और अब मैं इसे देखता हूँ बहुत पॉजिटिव, तो बिल्कुल आप इसे बिल्कुल देख सकते हैं। आ, इसमें पॉजिटिव डाइवर्जेंस भी हल्की हल्की आ रही है, लेकिन ये कि अभी अब तक डबल टॉप लगाने जा रहा है जो कि तकरीबन तकरीबन लग चुका है। आज रोज़ पिछले डे का हाई भी ब्रेक किया, लो नहीं ब्रेक किया, तो ये काफ़ी पॉजिटिव है। आपने कोशिश करनी है कि ये इसे डिप पे उठाए और चाहे तो बेच दे, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए भी ये मैं इसे काफ़ी अच्छा मानता हूँ इस शेयर को। बाकी आपकी मर्ज़ी है, बिल्कुल ही आपकी मर्ज़ी होगी, लेकिन मेरी नज़र में ये बहुत अच्छा शेयर है। चलिए फिर अब हम नेक्स्ट अभी मार्केट के बारे में हम फिर एनालाइज कर रहे थे, उसी की तरफ चलते हैं Kse100। देखिए सबसे पहले तो मैं आज आपकी कैंडल स्टिक को बताऊं। आज की जो कैंडल स्टिक की पैटर्न बना है वो बुलिश हरामी कैंडल है। मैं आपको ये सर्च करके भी अगर दिखाऊं गूगल पे, wait a second, Google dot com पे चलते हैं, बुलिश हरामी कैंडल अभी मैंने देखे, आप ये देख सकते हैं इमेजेस में कि यही बुलिश हरामी कैंडल है। आप ये देखिए, ये कैंडल देखिए आप। बहरहाल ये आ, एक बुलिश हरामी कैंडल है। इसमें इसका जो बेसिकली वो मकसद होता है, आप ये देख सकते हैं, ये बुलिश है, लाल कैंडल के बाद एक ये कैंडल बनी है। इसका बेसिकली बुलिश हरामी कैंडल को मैं आपको कुछ आसान लफ्ज़ों में सुनाऊं तो ये है कि पिछली कैंडल की बॉडी यूजुअली रेड ही होती है, रेड है अगर तो फिर जो इसके अंदर नेक्स्ट जो कैंडल बनेगी, नेक्स्ट जो कैंडल बनेगी वो इस बॉडी के अंदर आएगी, इस बॉडी के अंदर, और वो गैप अप ओपन होकर ओपन होगी और क्लोजिंग अपनी इसी बॉडी के अंदर ही देगी। आप ये देखिए, ये और इनको अगर हम मैच करें, आप ये इसे देख लीजिए बल्ले, ओपन अबव, ये आज भी मार्केट गैप अप के साथ ओपन हुई, मोर दी लेस सेम सिचुएशन हमें नज़र आ रही है काफ़ी हद तक। बस ये है कि हाँ मार्केट कोई ज़्यादा एक डाउन ट्रेंड के बाद नहीं बन रहा, ये एक अप ट्रेंड के बीच में ही बन रहा है।
तो बहरहाल ये एक पैटर्न रिकग्नाइज हो रहा है और ये पैटर्न हमें बुलिश शो करता है कि मार्केट बुलिश होगी। इसके अंदर इसके अंदर जो एक मसला ये आ रहा है कि वॉल्यूम्स आज काफ़ी लो लगे। बात कर ली जाए आज की ओवरऑल मार्केट के बारे में। देखिए मार्केट जैसे कि मैंने आपको कल बोला था काफ़ी पॉजिटिव ही लग रही है मुझे, और जिसकी वजह से हमने देखा आज मार्केट वैसे भी पॉजिटिव ही रही ओवरऑल। लेकिन स्टिल मैं आपको ये कहना चाहूँगा, देखें हाँ आज काफ़ी पॉजिटिव कैंडल बनी है नो डाउट, और अभी जो इसका मेन रेजिस्टेंस आएगा आप इसी का हाई और लो ले लें। ये इस कैंडल की जो बॉडी थी ना, क्योंकि अभी फ़िलहाल ये जिस पैटर्न में लाई कर रहा है आ, वो अभी हम जो लेंगे वो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस वो इसकी बॉडी लेंगे। और मोर दिला से आप देखें तो इस सपोर्ट और रेजिस्टेंस को आज इसने ऑनर करते हुए दिखाई दी है। तो मेनली जो मेन मैं आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बता रहा हूँ वो फ़िलहाल के लिए ये रहेगी डेली के टाइम फ्रेम में। इसके ऊपर क्लोजिंग या इसके नीचे क्लोजिंग इंडिकेट करेगी कि इसकी फर्दर मूव कहाँ होगी। थोड़ा सा अगर हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम में चले तो फिफ्टीन मिनट में क्या सिचुएशन है वो ज़रा हम देखते हैं। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताना चाह रहा हूँ, सिंपली जो मॉर्निंग ट्रेंड के बारे में हम इसे कह सकते हैं, मॉर्निंग का क्या ट्रेंड रह सकता है। बाइंग आप देखें कि जब भी बाइंग आ रही है तो वॉल्यूम्स के साथ आ रही है। हमने देखा कि ये जो वॉल्यूम्स रहे हैं eight point seven five million, ये हमें बाइंग के वक्त देखने को मिल रहा है। और लाल कैंडल आप ये देख सकते हैं, ये इतनी बड़ी जो लाल कैंडल बनी है, ये लाल कैंडल के अंदर वॉल्यूम्स अगर आप चेक करें तो four point eight four seven million, जो कि काफ़ी कम बनते हैं। ये कि मार्केट थोड़ा सा एवरेज के दौरान ये थोड़ी सी और ऊपर आ गई, मामूली से ज़्यादा ऊपर भी नहीं। इसी के तरीके से हम इसे मेजर करें तो ये भी सिर्फ 4.75 मिलियन से मार्केट को इतना गिरा दिया। ये मैंने आपके सामने थोड़े से मार्केट के प्रिसाइज लेवल निकाल लिए, ये थोड़े से प्रिसाइज लेवल्स आप कह सकते हैं मार्केट के। इसमें जो आप सपोर्ट देख रहे हैं वो 45,342 की है, ये थोड़ा सा प्रिसाइज लेवल है, मैं आपको स्टिल कहना चाह रहा हूँ। अभी जो नेक्स्ट मार्केट पर स्मॉल रेजिस्टेंस आप कह सकते हैं वो 45,386। कल को अगर मार्केट 15 मिनट के ग्राफ में हमें इसे ब्रेक करते हुए नजर आए और इसके ऊपर क्लोजिंग दे, क्योंकि अब मैं 15 मिनट की बात कर रहा हूँ और ये प्रिसाइज लेवल आपको इंट्राडे में हेल्प करेंगे। बहरहाल तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम में अगर इसके ऊपर क्लोजिंग दे तो फिर ये आपको अपना नेक्स्ट जो टॉप है वो कंप्लीट करते हुए नज़र आ सकता है इंडेक्स, मेरा मानना है। और आ, क्योंकि फिर हमारा जो इंडेक्स पहुंचेगा forty five thousand four sixty पे, ये जहाँ पे इसका नेक्स्ट टॉप आप कह सकते हैं कंटिन्यू होगा। ये आप ये मैं अगर आपको ये इसका नेक्स्ट टॉप बन जाएगा यहाँ पे।
और इंडेक्स अगर ये जो टॉप जहाँ पे उसका बनता है forty five thousand five hundred आप समझ लीजिए अंदाज़न, इसके ऊपर अगर क्लोजिंग देने में कामयाब रह जाता है इंडेक्स तो फिर ये आपको चांसेस होंगे ये सिक्स फिफ्टी से सेवन हंड्रेड के दरमियान में वापसी जाता हुआ दिखाई दे। स्टिल एक टिप देना चाहूँगा, अगर लो वॉल्यूम के साथ मार्केट परफॉर्म कर रही हो तो मैं नहीं कहता कभी लो वॉल्यूम्स के साथ मार्केट में ट्रेड करनी चाहिए, क्योंकि मोर दी लेस एक ट्रेंड रिवर्सल आ सकता है। जहाँ तक बात रही फोर्टी फाइव थाउजेंड का जो लेवल है, ये हमारे लिए इंतहाई स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। आप देख सकते हैं इस लेवल को, इधर लेवल को, इन लेवल्स को इधर आप देख सकते हैं यहाँ पे मार्केट ने इसे कितना ऑनर, जो मार्केट है इसने फोर्टी फाइव थाउजेंड को कितना ऑनर दिया है। इसका आप लो देखें इस दिन का, ऊपर देख सकते हैं forty five thousand eighty three low है और इसका जो क्लोजिंग है forty five thousand seventy three, जहाँ का आज की लो की बात करें तो forty five thousand three sixty nine और इस कैंडल की नेक्स्ट कैंडल की हाई की बात करें तो forty five thousand, actually open forty five thousand and eighty one. तो ये ओवरऑल जो फोर्टी फाइव थाउजेंड फिफ्टी का जो जो लेवल निकल रहा है ये हमारे लिए इंतहाई स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल रहेगा। जब तक मार्केट इसके ऊपर ट्रेड कर रही है, एक्चुअली क्लोजिंग इसके ऊपर दे रही है, तो market is well and good. उसके अलावा अगर हम देखें मार्केट को 15 मिनट के ग्राफ में भी एक छोटा छोटा सा कंसोलिडेशन, नेक्स्ट कंसोलिडेशन फेज बना रही है। आ, तो ये है कि जो ये इसका कंसोलिडेशन फेज बन रहा है मार्केट का, वो इस लेवल से बेसिकली forty five thousand one fifty के लेवल से मार्केट बाउंस बैक होते हुए नज़र आ रही है। आवरली कैंडल भी अगर हम देखें तो आखिरी जो आवरली कैंडल बनी है वो भी काफ़ी हद तक बाइंग इंडिकेट कर रही है कि अभी भी इधर बाइंग हुई है। ये जो विक है लोअर विक ज़्यादा है, इसका मतलब बाइंग ज़्यादा देखने को मिल रही है। और अगर आप जो आज की कैंडल बनी है इसी को ही उल्टा कर देंगे तो ये बियरिश कैंडल बन जाएगी, बियरिश इंगल्फिंग कैंडल जो कि डाउनवर्ड साइड को प्रमोट करती है, जो कि आप देख सकते हैं ये इस तरफ हम लोग को देखने को मिली। आप ये बिल्कुल ही इस कैंडल का काफ़ी हद तक अपोजिट है। और इसके बाद हम लोग ने एक्चुअली मार्केट में काफ़ी ज़्यादा मंदी देखी। तो ये हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं हाँ कि मार्केट काफ़ी एक पॉजिटिव रह सकती है, काफ़ी चांसेस हैं। और ये बात भी याद रखें, जब तक मार्केट 45,000 के नीचे क्लोज नहीं होगी मार्केट बेहतर है, मार्केट कंफर्ट जोन के अंदर है। अगर मार्केट अल्लाह ना करे 45,000 के नीचे जाती है तो फिर एक पैनिक सी सिचुएशन बन सकती है अगर क्लोजिंग उसके नीचे देती है, वरना मार्केट का कंफर्ट जोन 45,000 के ऊपर ही है।
और अगर मैं आप लोगों को एक पेनी स्टॉक बताऊं जो मेरी नज़र में फ़िलहाल अच्छा लग रहा है मुझे, तो आ, मैं आपको भी बताता हूँ, वो है C T M colony textile mill. इसकी भी कुछ वजूहात बताऊंगा। आप ये देख सकते हैं ये जो लेवल है, तो ये कॉलोनी टेक्सटाइल मिल बहरहाल बहुत अच्छे सपोर्ट पे है अपने। आप ये देख सकते हैं कैसे उसने पहले इस लेवल से सपोर्ट लिया हुआ है इस बड़े कंसोलिडेशन फेज से। ओवरऑल ये अभी फ़िलहाल मुझे काफ़ी बेहतर लग रहा है, तो आप बिल्कुल ले सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा है इस वक्त। आजकल इसमें वॉल्यूम्स भी हाईली कम आ रहे हैं और ये कंसोलिडेशन फेज़ ही आप इसे कह लीजिए, ये भी एक कंसोलिडेशन फेज़ में है। कोई सेफ एंट्री करना चाह रहा है तो 4.83 के ऊपर क्लोजिंग आ जाए तो आ, एक सेफ एंट्री मानी जा सकती है। अब ओवरऑल मेरे नज़दीक ये अभी बहुत अच्छे रेट पे मिल रहा है। कोई अगर है स्टॉपर कोई रखना चाहता है, मैं तो इसे खैर लॉन्ग के लिए प्रेफर करूँगा, लॉन्ग के लिए भी अच्छा है क्योंकि इसका टारगेट फिर अच्छा बन सकता है। और जो नॉर्मल शेयर की बात करी जाए वो पी ए बी सी ही रहेगा। अभी आ, मेरे नज़दीक P A B C extremely अच्छे रेट पे है क्योंकि बहुत अच्छा फ़िलहाल चल रहा है। डबल टॉप लगा, इसने डबल बॉटम भी लगा लिया है। तो बहरहाल ये है कि अभी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इस रेट पे पी ए बी सी भी, क्योंकि दो तीन दिन से मैं भी इसकी मूवमेंट देख रहा हूँ। इंट्रा डे के लिए तो खैर आप चाहे तो कर भी सकते हैं लो साइड पे बेचे, क्योंकि आखिरी मिनट पे मैं देख रहा हूँ इसमें आखिरी मिनट में ही बहुत हाई हैवी बाइंग आ रही है। तो ये कि आप ये बिल्कुल देख सकते हैं इसके ऊपर भी पी ए बी सी के बारे में। तो ये याकूब मेमन ने पूछा है WAVES के बारे में, तो WAVES के बारे में भी हम थोड़ी सी एनालिसिस कर लें। तो देखिए WAVES अभी एक बहुत बड़े कंसोलिडेशन फेज़ में है, मैं मानता हूँ ये एक बहुत बड़े कंसोलिडेशन फेज़ में है। और ये कंसोलिडेशन फेज़ का जो लोअर हिस्सा है वो 17.29 से 2010 का है। मैं मानता हूँ अगर कोई इधर भी बाइंग करता है तो इसका जो मिड टारगेट है वो साढ़े अठारह से उन्नीस रुपये और जो अल्टीमेट टारगेट है ट्वेंटी रुपीज़ बन सकता है। और मेरी नेक्स्ट व्यू की अगर आप बात करें तो ये बहुत बहुत बड़ा कंसोलिडेशन फेज़ में है और ये आप, मेरा मानना है ये एक बहुत बड़ा आपको दे सकता है ब्रेकआउट और बहुत बड़ा आपको एक मूव दे सकता है। क्योंकि थोड़ा सा अगर हम इसमें एनालाइज करें, इधर मैं मानता हूँ ये एक्यूमुलेशन एरिया हो रहा है इसमें। अब देखिए जब भी वॉल्यूम्स में आ रहे हैं तो अपर कैप लगा है इसमें, आप ये देखिए इधर वॉल्यूम आया फिर अपर कैप, इधर वॉल्यूम आया नियर टू अपर कैप। तो बहरहाल ये कि जब इसमें वॉल्यूम्स आ रहे हैं नियर टू अपर कैप ही जा रहा है ये। तो ओवरऑल ये मुझे काफ़ी बेहतर नज़र आ रहा है ये शेयर। आप ये देख सकते हैं अपर कैप फिर नियर टू अपर कैप और ये इधर भी अच्छे मूव। तो ये कि आप देखें इसमें ज़्यादातर जो वॉल्यूम्स आ रहे हैं वो बाइंग के वक्त आ रहे हैं। मंथली में भी अगर हम चले जाएं तो ये भी लोड हो रहा है डेटा। मंथली के टाइम फ्रेम में देख कितनी बड़ी डॉजी बनी। तो ये एक थोड़े से बड़े कंसोलिडेशन फेज में इस इस कैंडल को आप देखें, इसे एक वो कर रही है ऑनर, और इससे पहले भी इसी एरिया पे आ चुका है। तो मेरा मानना है हाँ ये अभी अच्छे, बहुत अच्छे रेट्स पे इसे बाइंग भी कर सकते हैं बहुत बड़े कंसोलिडेशन फेज में। स्टॉपर के साथ बिल्कुल आपने लाजमी इस्तेमाल करना है। सत्रह रुपये के नीचे क्लोजिंग आए तो आपने इसमें एग्जिट करने की कोशिश करनी है। आ, बाकी आ, जब ट्वेंटी रुपीज़ टेन पैसे के पास आ जाए तो मेरा मानना है कि आप फिर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि अगर अपर ब्रेकआउट आ गया तो काफ़ी पॉजिटिव हो जाएगा। इवन थोड़ा सा अगर हम चले तो इसमें आर एस आई की डाइवर्जेंस भी काफ़ी मौजूद है, ये आप देख सकते हैं, इसमें आर एस आई डाइवर्जेंस भी काफ़ी मौजूद है। तो ये बहुत अच्छे रेट, बहुत बहुत बड़े कंसोलिडेशन फेज में आया हुआ है। तो ये आपको फिर एक बहुत बड़ा मूवी, जाहिर सी बात है इतना बड़ा जो जिसका जो एरिया है वो तकरीबन तीन चार रुपये का है, तो ये मूव भी आपको आठ रुपये की भी दे सकते हैं ट्वेंटी रुपीज़ के बाद। तो ये कैसी मैं आपको बात बता रहा हूँ, नॉर्मल सी बात हो सकता है आपको ये फिर पच्चीस छब्बीस अट्ठाईस तक जाते हुए भी दिखाई दे। लॉन्ग के लिए अच्छा है, लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन स्टिल कहूँगा इसमें भी आपने यूज़ करना है स्टॉपर का। और एक और बात करें अगर हम लोग जी review on Unity Foods and triple G L, they are on down side since three weeks almost. चलिए सबसे पहले तो हम ट्रिपल जी एल की तरफ चलते हैं। आज की मूव इसने काफ़ी अच्छी दी और ये कहाँ तक मूव देगा थोड़ी सी उसके ऊपर भी बात कर लें। जिस तरीके के आज के वॉल्यूम्स और आर एस आई भी है तो हो सकता है ये आपको कल परसों इस वीक में हो सकता है आपको सोलह सत्तर साढ़े सत्रह तक अट्ठारह रुपये तक जाते हुए दिखाई दे, सोलह सत्तर से साढ़े अट्ठारह, आप यही समझ लीजिए। क्योंकि ये जो ये कैंडल बनी थी ना, यही हमें बता दिया था कि ये भी एक कंसोलिडेशन फेज छोटे वाले में आया हुआ है। एक और बात की जाए, हम लोग इसमें थोड़ी सी और बात कर लें तो इसने एक डबल बॉटम लगाया था मोर दी लेस इस तरफ, जो कि काफ़ी काफ़ी उसने थोड़ा थोड़ा हमें ज़्यादा पावरफुली इसे सस्टेन नहीं करते हुए दिखाया। अ, इसकी भी बात कर ली जाए तो इसमें भी वॉल्यूम जब आए हैं तो ये भी अच्छा खासा उठा है, आई I mean mean, अच्छा फिर भी अच्छा उठा है। आर एस आई, हाँ ये भी थोड़ी थोड़ी पॉजिटिविटी दिखा रहा है आर एस आई। तो इसका फिर जो नेक्स्ट लेवल आपका बनेगा, अगर ये ब्रेक होता है, इसका जो लेवल है पंद्रह रुपये के नीचे क्लोजिंग, इसमें थोड़ी सी नेगेटिव सी बात रह सकती है, या को तेरह रुपये सत्तर पैसे तक भी जाते हुए दिखाई दे सकता है। ओवरऑल ट्रिपल जी एल की शॉर्ट मूव की मैं बात करूँ तो मेरा मेरे नज़दीक सोलह सत्तर से साढ़े सत्रह तक तो वैसे भी आपको ये मूव दिखा देनी चाहिए इसे एटलीस्ट, या अट्ठारह रुपये तक भी जाते हुए दिखाई दे सकता है। तो बहरहाल ये इसकी छोटी मूव की मैंने बात की है ट्रिपल जी एल की। ओवरऑल ये भी हाईली डिस्काउंटेड रेट पे है, काफ़ी ज़्यादा गिरा है। अगर ये इस लेवल को ऑनर करता है और अगर ये साढ़े उन्नीस के ऊपर, थोड़ा सा लंबा टारगेट है, इसके ऊपर ये अगर एक्चुअली वो देने में कामयाब रह जाता है क्लोजिंग, तो फिर ये आपको वापसी जाते हुए दिखाई दे सकता है तेईस और पच्चीस के लेवल पे। ये भी अच्छा है, जो जो चाहे तो स्टॉपर के साथ इसमें भी बाइंग की जा सकती है, या फिर स्प्लिट बाइंग का तरीका यूज़ करें, अभी बाइंग करें, अगर नीचे गए और बाइंग करें, और नीचे गए तो और बाइंग करें, लेकिन स्टिल ये अभी हाईली डिस्काउंटेड रेट पे है। यूनिटी की तरफ आ जाए, देखिए मैं यूनिटी के बारे में ज़्यादा कमेंट नहीं करूँगा क्योंकि एक तो ये राइट शेयर भी देखिए राइट शेयर इशू कर रहा है, तो इसलिए मैं इसके ऊपर ज़्यादा कमेंट नहीं कर सकता, लेकिन टेक्निकली ये अभी अपनी सपोर्ट पे ही मौजूद है, बहुत अच्छी सपोर्ट पे मैं कहूँगा मौजूद है। आप ये देख सकते हैं अभी कंसोलिडेशन फेज में आ चुका है और ऊपर से पहले भी इधर से ये सपोर्ट लेते हुए दिखाई दिया विथ हाई वॉल्यूम्स। ये बात याद रहे, जहाँ पे आपको ग्राफ में जो सबसे हाईएस्ट वॉल्यूम जहाँ दिखे उसका हाई और लो आपके लिए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस एक्ट कर सकता है। बहरहाल इसका ये भी एक था, लेकिन वो तो अभी प्राइस खैर उससे बहुत दूर है, तो हम इतना दूर भी नहीं जाएंगे, देखेंगे प्राइस जिधर नज़दीक है उस वक्त ये जैसे लेवल देख लें आप, इधर हमें काफ़ी अच्छे वॉल्यूम, तो ये भी तकरीबन यही लेवल बन रहा है। तो मोर दी लेस ये राइट शेयर इशू कर रहा है, मैं इसके बारे में अभी कुछ कमेंट नहीं कह रहा, लेकिन ये कि हाँ ये टेक्निकली तो सपोर्ट लेते हुए नज़र आ रहा है। अब एक ने कहा foreigner selling was 58.39 million, rest of participants were buyers. अगर आज सब बाय ना करते तो मार्केट का हशर हो जाना था भाई। देखिए अभी आप बात करें नेगेटिविटी की, अब आपका माइंडसेट थोड़ा नेगेटिविटी का लग रहा है मुझे। मैं बोलूँ तो मैं मैं अगर कोई पॉजिटिव इंसान से बोलेंगे वो बोलेगा यार फॉरेनर्स ने अगर अगर सब बाइंग कर रहे थे, अगर फॉरेनर्स नहीं सेलिंग करता तो मार्केट कितना किधर ऊपर चली जाती। आप कह रहे हो अगर थोड़ी सी सब सेलिंग करने पे आ जाते तो मार्केट का हशर नशर हो जाता। मैं इसकी उल्टी बात कर रहा हूँ, ये तो खैर सबका ओपिनियन है, मैं इसके बारे में तो क्या बोलूँ। चले ये एक बोला है सर्विस का, ये मैं यकीन माने वीडियो इतनी लंबी हो रही है, सर्विस के बारे में भी हम कर लें। सर्विस सर्विस इंडस्ट्रीज, देखिए सर्विस इंडस्ट्रीज़ का बिल्कुल ही अपोजिट सीन है और मैं इसे सर्विस इंडस्ट्रीज़ को अभी ज़रा भी रिकमेंड नहीं कर सकता। आज की कैंडल की चाहे बात करें, भले पॉजिटिव है, बहुत हाईली नेगेटिव है, भले आज पाँच रुपये प्लस गया हो, हाईली नेगेटिव कैंडल बनी है, विक लोअर बहुत कम है। आ, इसके अलावा बात कर ली जाए, एक कंसोलिडेशन फेज में था और अब ये गैप फिलिंग करने आ सकता है वापसी फोर ट्वेंटी सेवन पे। ये मेरा व्यू है, बिल्कुल आपका व्यू अलग हो सकता है। आर एस आई के अंदर नेगेटिव सी डाइवर्जेंस मौजूद है और मैं फ़िलहाल रिकमेंड नहीं करता इस शेयर को हाथ लगाने से। हाँ वापसी आएगा अगर ये इस लेवल पे चार सौ चार, चार सौ रुपये, तो फिर इस पर बाइंग का सोचा जा सकता है। फ़िलहाल जो मेरा व्यू है इससे दूर रहना चाहिए। अभी इसमें बहुत कोई अच्छी मूव नहीं बन रही। इसका अगर आप बेचेंगे तो स्टॉप लॉस पाँच सौ सात का होगा, मतलब कि अगर इसके ऊपर जाता है तो वापसी बाइंग हो सकती है अच्छे मूव के लिए। लेकिन फ़िलहाल ये मेरी, मुझे मेरे नज़दीक ये कोई बहुत पावरफुल नहीं लग रहा।
और आ जाएगा कोई और ना। A N L, A N L में फंस गए हैं। चलिए ए एन एल के बारे में तो मैं अक्सर अपनी वीडियोस में डिस्कस करता रहता हूँ कि मैं इसे हाथ नहीं लगाता, मतलब हाथ लगाने मैं, मैंने आपको ये कहा था कि ये थोड़ा सा नेगेटिव है पे जा। चलिए बहरहाल अभी इसकी मूव की बात कर ले तो अभी कंसोलिडेशन फेज में है, शॉर्ट टर्म में आपको एक मूव दे सकता है, बिल्कुल ये आपको पंद्रह पच्चीस तक जाते हुए दिखाई दे सकता है, शॉर्ट टर्म में हो सकता है। अभी स्टिल हंड्रेड परसेंट मैं नहीं कह रहा, पंद्रह पच्चीस से आपको ये जाते हुए दिखाई दे सकता है सोलह रुपये तक। लेकिन एक बात इस पर ध्यान रखें, स्टॉप लॉस अगर बाइंग करेंगे स्टॉप लॉस का चौदह रुपये के नीचे क्लोजिंग मेरे नज़दीक एक नेगेटिव सी बात हो जाएगी। एक कंसोलिडेशन फेज में आया, पहले पहले भी इधर से हाईली बाउंस बैक हुआ है, तो अभी जो फंस गए हैं मैं उन्हें ये रिकमेंड करूँगा इसमें डेली के ऊपर बेसिस करके ट्रेडिंग करके अपना नुकसान रिकवर करें। वो कैसे, ऊपर बेचे नीचे आए फिर खरीद ले, ऊपर बेचे नीचे आए फिर खरीद ले। मैं ये नहीं कह रहा एवरेजिंग इस तरीके से आप पैसा और डालो और आ जाए, ये थोड़ा सा इतना अच्छा इतना अफेक्टिव वे तो मैं नहीं कहूँगा। ऊपर से ये है अभी फ़िलहाल डाउन ट्रेंड में, ट्रेंड की बात कर लीजिए ये डाउन ट्रेंड में है। जो मुझे लग रहा है, जो मेरे नज़दीक जो पॉसिबल चांसेस हैं, क्योंकि अपने लोअर लोज बना रहे हैं, एक हो सकता है ये एक और अप मूव देने के बाद हो सकता है इधर दे फिर वापसी इधर लेवल टेस्ट करने आए और ये आप अपना यहाँ से फिर एक अप मूव बना ले। लेकिन फिलहाल मुझे लगता है अभी ये क्योंकि ये है तो एक बार ये कंसोलिडेशन फेज में ज़रूर आने का लग रहा है मुझे। हो सकता है अगर अब अब ऊपर जाए सोलह सौ साढ़े पंद्रह से सोलह रुपये एक वापसी अपनी रिटर्न हो सकता है बनाए और फिर एक बाद में एक अप मूव दे। फिलहाल कोई इतना ज़्यादा वो नहीं लग रहा शॉर्ट टर्म के लिए, इंट्राडे बेसिस के ऊपर काम कर सकते हैं, वरना कोई ये बहुत ख़ास नहीं है। ओवरऑल जब इसमें वॉल्यूम आते तो ये हमेशा परफॉर्म करते हुए हमें ज़्यादातर दिखाई देता है। और तो कोई नहीं थे। G H N L, ठीक है, आज मैंने आप सबके शेयर किए हैं, होपफुली आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अब ये कि कोई कहता है कि बहुत लंबी वीडियो हो जाती है, ठीक है, अगर लंबी आप लोग जाहिर सी बात है हो तो जाती है, लेकिन आ, क्या करें। देखिए G H N L, G H N L की बात करें तो ये अपना गैप को फिलिंग करना आया था और उससे कंप्लीट कर ली। R S I positive divergence, और ये अभी अपना जो नेक्स्ट मूव है इसकी जो रेजिस्टेंस है एटी वन फिफ्टी, इसके ऊपर अगर क्लोजिंग देता है तो एटी फोर तक जाते हुए दिखाई दे सकता है। जो खुशी की बात इसमें यह है कि इसने फाइनली अपने लोअर लोज बनाना बंद कर दी है, जिसकी वजह से अब इसका थोड़ा थोड़ा ट्रेंड पॉजिटिव हो रहा है। आप ये देख सकते हैं आ, आ, ये पहले भी हमें यहाँ से सपोर्ट लेते हुए दिखाई दिया, जिसकी वजह से अभी इसके लिए रेजिस्टेंस एक्ट कर रही है, जो कि जाहिर सी बात है विजिबल है काफ़ी हद तक। तो यही है कि अभी जो ये लेवल है इसे फ़िलहाल तो ये हाँ ये है कि इसकी थोड़ी थोड़ी नेगेटिविटी कम हो चुकी है। जितना ये गिरा है हमने देखा है बहुत बुरी तरीके से गिरा है ये, लेकिन ये स्टॉप लॉस जो आपका रहेगा वो सेवेंटी रुपीज़ का ही रहेगा। इसके नीचे जाता है तो मज़ीद नीचे आ, मेरा मानना है सिक्सटी से फिफ्टी के लेवल तक भी आ सकता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। आ, जी हाँ, सिक्सटी से ये जो लेवल्स है सिक्सटी से फिफ्टी भी आते हुए दिखाई दे सकता है।
तो बहरहाल इसके ऊपर बात की जाए, हाँ अगर ये इधर से सपोर्ट लेता है और अपनी रेजिस्टेंस 95 को तोड़ता है तो बहुत अच्छी बाउंस बैक भी दिखा सकते हैं। ओवरऑल बात कर ली जाए तो इसमें फ़िलहाल तो जो इसकी बात करें तो ये मुझे फ़िलहाल थोड़ा थोड़ा ट्रेंड को बदलते हुए नज़र आ रहा है। और शॉर्ट टर्म में हाँ इसमें ये आपको डेली बेसिस के ऊपर मूव दे सकता है, इंट्राडे इसमें कर सकते हैं, इसमें इंट्राडे की जा सकती है। वॉल्यूम भी मतलब सही है, बहुत बुरा नहीं है, और थोड़ा थोड़ा वॉलेटाइल भी रहता है ये। इसमें भी बात की जाए candle stick formation, more or less kind of एक वही बुलिश हरामी कैंडल बनी जो आज हमने Kse100 index के चार्ट पे देखा। तो यही है कि इसके बारे में तो मैं बस इतना ही कहूँगा। ओवरऑल ये बहुत अच्छा है और आ, हाँ ये अपने गैप फिलिंग करने आ, आ रहा है, ऐसा लग रहा है 82 के पास। तो ये है कि हाँ इसमें आप इन, वो कर सकते हैं इंट्राडे, नो डाउट इसमें इंट्राडे बेहतर हो सकती है। लेकिन हाँ इसका जो शॉर्ट आप लोग जो स्टॉप लॉस होगा, आप लोग का पहला स्टॉप लॉस इसका 74 होगा, इसका जो पहला लो है जिधर से पहले बाउंस बैक होते हुए नजर आया है। ओवरऑल जब भी वॉल्यूम्स आए हम लोग को इसमें देखा गया, इसमें बाइंग देखी गई, नेगेटिविटी लो वॉल्यूम्स के साथ है, तो इसका मतलब यही कि इसमें अभी भी अच्छा शेयर है, बहुत अच्छा शेयर है। तो होपफुली आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी लगी होगी, थोड़ी सी लंबी हो गई लेकिन क्या करें, आप लोग ने इतने शेयर्स आप इतने कमेंट में आए हुए थे, तो ये तो आज मैंने फ़ौरन फ़ौरन सारे शेयर्स की बहुत ज़्यादा डिटेल में भी तो नहीं, लेकिन एक आपको आइडिया दे दिया है कि कैसे आपने ट्रेडिंग करनी है। होपफुली इसमें आपको थोड़ी हेल्प होगी, मदद होगी। आ, तो मैं चाहूँगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी प्लीज़ लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मैं हूँ Hamza Wasim और आप देख रहे थे Psx analysis.